Hello friends, welcome to my YouTube channel star classes. Star classes में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि हिंदी के शब्दों को इंग्लिश में कैसे लिखा जाता है। इस वीडियो में मैं पहले इनको जोड़कर लिखूंगी, फिर इनको, इन शब्दों को इंग्लिश में कैसे लिखा जाता है ये आपको समझाऊंगी। ओके फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे टू लेटर वर्ड्स इंग्लिश में कैसे लिखे जाते हैं, थ्री लेटर वर्ड्स इंग्लिश में कैसे लिखे जाते हैं। ओके, इस वीडियो को स्किप ना करें, हर एक बात इम्पोर्टेंट है। ओके, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी सभी आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। इसमें हम सबसे पहले करेंगे टू लेटर वर्ड्स को जॉइंट, उसके बाद उसको इंग्लिश में कैसे लिखते हैं वो सीखेंगे। देखिए, घ र, घ र घर, घर। ओके, अब घ को इधर पहले हम घ को लिखेंगे। इधर घ को कैसे लिखते हैं, जी एच ए, घ र, र के लिए हम, लिए हम क्या लिखेंगे, आर। ओके, तो क्या बन गया, घर। जी एच ए आर, घर। घ के लिए हम क्या लिखेंगे, जी एच ए, घ प्लस में आ, र के लिए हमने क्या लिखा, आर. बारह खड़ी में र को आर ए लिखते हैं, बट अगर हम कोई शब्द लिख रहे हैं, शब्द लिख रहे हैं तो इधर हम अगर कोई मात्रा है तो ऐड करेंगे, अगर कोई मात्रा नहीं है इधर आगे तो हम जस्ट इसको आर लिखेंगे, ए साथ में जोड़ेंगे नहीं। ओके, जैसे ये बताती हूँ मैं, चल है, अब चल पहले हम इसको लिखते हैं च ल, चल। अब च के लिए हम क्या लिखेंगे, च के लिए हम लिखेंगे सी एच ए च प्लस में ल के लिए हमें क्या लिखें, एल ए लिखना चाहिए, बट इसके आगे कोई मात्रा नहीं है इसलिए हम जस्ट एल लिखते हैं, ए इसमें नहीं लिखते अगर हम कोई वर्ड बना रहे हैं तो। ओके, अब हम बोलते हैं जैसे चल, चल, च में तो अ की साउंड आ रही है, बट ल जब हम आखिर में बोलते हैं तो अ की साउंड नहीं आती, तो इसलिए हम इधर भी ए नहीं लिखते। अब इधर हम इसको जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, सी एच ए एल, चल। ओके, जल जल, ज, ल, जल। अब ज के लिए हम क्या लिखते हैं? जे, ए, ज, ल ल, ज, ल, जल। छल, छ जमा ल, ये ल, छ जमा ल, छल। अब छल को कैसे लिखेंगे? छ को हम कैसे लिखते हैं? सी एच एच ए, छ जमा ल। अब ल के साथ हम ए ऐड इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि जब हम छल बोलते हैं तो छ के साथ तो अ की साउंड आती है, बट ल के साथ नहीं आती। इस बात को ध्यान रखिए। और अगर लास्ट अक्षर के साथ कोई मात्रा है तो ही हम इधर कोई मात्रा का साउंड ऐड करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। इधर ए साथ में नहीं लिखा जाता। ओके, छल। अब छल को सी एच एच ए एल, छल। पल, प ल, प जमा ल, पल। अब हम पल को कैसे लिखेंगे? प को कैसे लिखते हैं? बारह खड़ी में इंग्लिश में लिखते हैं पी ए, प, ये बन गया प, और ल के लिए हमने एल लिखना है ओनली। तो इधर क्या लिखेंगे इसको ऐड करके क्या बन जाएगा? पी ए एल, पल। तो पल को इंग्लिश में हम लिखेंगे पी ए एल, पल। अब न ल, न ल, नल। अब न को हम कैसे लिखते हैं? एन ए, न जमा ल, एल। तो इसको इधर ऐड करेंगे तो बन जाएगा एन ए एल, ये बन जाएगा नल। ह ल, ह ल, हल। अब ह को हम कैसे लिखते हैं इंग्लिश में? एच ए, ह, ये है ह जमा एल, ल, एच ए एल क्या बन गया? हल। कब, क ब, कब। क को हम लिखते हैं क, ये है क जमा ब। अब ब के, ब भी आखिर का अक्षर है तो हम इसमें अ ऐड नहीं करेंगे, ओनली ब लिखेंगे, बी लिखेंगे। के ए बी बन गया कब। अब अ जमा ब अब। अब अब को कैसे लिखा जाएगा? ए जमा बी, अब। ए जमा बी, अब। ओके। बस, ब स, बस। अब ब को कैसे लिखेंगे? ब को हम इधर लिखेंगे बी ए, ब जमा स। सभी आखिर का अक्षर है, इसके साथ भी हम ए, ए ऐड नहीं करेंगे। स को हम इंग्लिश में लिखते हैं एस। ओके, ए ऐड नहीं करेंगे क्योंकि ये आखिर का है। बस। अब इधर क्या लिखना है? बी ए एस, बस। बल, ब जमा ल, बल। बी, ब को हम इंग्लिश में लिखते हैं बी ए, ब, ओके, जमा ल, इधर बन जाएगा बी ए एल, बल। ओके, मैं आपको दोबारा समझाती हूँ, आपकी को कोई कंफ्यूजन नहीं रहनी चाहिए। अब हम बोल रहे हैं घर। अब घर, घर, तो घ र को हम आखिर में लिख रहे हैं, इसके आगे कोई भी अक्षर नहीं है, तो इसलिए हम इसके साथ ए नहीं जोड़ेंगे। ये जो आखिर में हम लिखते हैं, आखिर वाला जो है, इसके साथ हम अ नहीं जोड़ेंगे। जी एच ए आर, घर। च ल, चल। ज ल, जल। छ ल, छल। प ल, पल। न ल, नल। ह ल, हल। क ब, कब। अ ब, अब। ब स, बस। ब ल, बल। देखिए, ये है थ्री लेटर वर्ड्स। इनको पहले हम ज्वाइंट करेंगे, बाद में इनको इंग्लिश में कैसे लिखते हैं ये सीखेंगे। न म क, नमक। न म क, नमक। ओके, अब न को हम इंग्लिश में लिखते हैं एन ए, न। म को हम लिखते हैं एम ए, म। क को हम लिखते हैं इंग्लिश में के। ओके, और इसमें भी जैसे कि आखिरी अक्षर है तो हम इसमें ए नहीं लिखेंगे, तो ये बन जाएगा एन ए एम ए के, नमक। ओके, कलम, क ल म, क ल म, कलम। अब के को हम इंग्लिश में लिखते हैं के ए, ये स्टार्टिंग का है, आखिर नहीं है, इसलिए हम इसमें ए ऐड करेंगे। क ल म, क के साथ अ की साउंड आ रही है इसलिए हमने ए ऐड कर दिया। क ल एल ए ल और एम के लिए हम लिखेंगे म, सॉरी म के लिए हम लिखेंगे एम। तो इधर इसको ऐड करते चले जाइए। क ल म कलम, कमल। क म ल कमल। ऐसे ही सेम क म ल कमल, के ए क एम ए म ल। ओके। सरल, स र ल सरल। स के लिए हम लिखते हैं एस ए स, र के लिए हम लिखेंगे आर ए र और ल के लिए हम लिखेंगे L, S A R A L, सरल। ओके फ्रेंड्स।
म ग र मगर। अब म के लिए लिखेंगे एम ए म, ग के लिखेंगे जी ए ग जमा र के लिए लिखेंगे आर, एम ए म जी ए ग र। नकल, न क ल नकल। अब एन के लिए न के लिए लिखेंगे एन ए न, क के लिए लिखेंगे के ए क जमा एल नकल, एन ए न के ए क ल नकल। चमक, च म क चमक। चमक भी हम ऐसे ही लिखेंगे। च के लिए हम लिखेंगे सी एच ए च एम ए म, क के लिए हम लिखेंगे के चमक, च म क चमक। ओके फ्रेंड्स, च म क चमक, सी सी एच ए च एम ए म के क चमक। दमन, द म न दमन। अब द को हम कैसे लिखते हैं? डी ए द एम ए म न एन न।
अब इसको ज्वाइंट करेंगे। द म न, दमन। जैसे कि हम और करते हैं वैसे ही सेम इसको करना है। डी ए द एम ए म न एन, दमन। म द न, म द न, मदन। म के लिए हम लिखेंगे एम ए म, द के लिए हम लिखेंगे डी ए द न एन। ओके, अब इसको ज्वाइन करते हैं। एम ए म डी ए द एन न, मदन। अ म न, अमन। पहले हम इसको अलग अलग लिखेंगे, जिस तरह हम ऊपर लिखते आ रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही रूल हम फॉलो करेंगे। ओके फ्रेंड्स, देखिए अब हमें अ को लिखना है। अ को हम बारह खड़ी में लिखते हैं ए, म को हम लिखेंगे एम ए म, एम ए म जमा एन न, ये बन गया Aman. A M A N Aman. कनक, क के लिए क न क, कनक। ओके, अब इसको इंग्लिश में कैसे लिखेंगे? क को हम लिखेंगे के ए क, न को हम लिखेंगे एन ए न जमा क। हम ए नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये आखिर का अक्षर है। ओके, अगर इसके आगे कोई मात्रा होती तो हम इसमें ए आई यू ऐड करते, बट इसमें कोई भी मात्रा नहीं है, इसलिए हम इसमें ए ऐड नहीं करते। यही फॉर्मूला यूज़ होगा सब में। अब हम लिखेंगे के ए क, एन ए न के, कनक। ओके, ये बन गया कनक। आज की वीडियो में हमने थ्री लेटर वर्ड्स और टू लेटर वर्ड्स कैसे लिखते हैं इंग्लिश में, हिंदी में, ये सीखा है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो। Thank you for watching my channel.